Hello friends, welcome to my channel friends आज मैं आप के लिए एक बोहुत ही प्यारा सा जिक जिक डिजैन लेकर आई हूँ आज मैं आपको डिजैन बनाना सिखाऊंगे कि ये डिजैन कैसे बनाया गया है ये डिजैन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है इस डिजाइन को आप लेडिज कार्डिगन, लेडिज हाब जैकेट, गर्ल्स टो, फ्रो, कुर्टी, हाई नेक किसी भी प्रोजक्ट पर अपलाई कर सकती है गर्ल्स और लेडिज के सभी प्रोजक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुन्दर लगता है इस design को बनाने के लिए आपको 16 के multiple फंदे लेकर 5 फंदे extra लेने होंगे तो ये design आपके project पर इस तरह से adjust हो जाएगा 16 के multiple देखिए आप इसमें 16 फंदे गिन लेजिए फिर से 16 फिर से 16 इस तरह से बार बार 16 फंदे गिन दे जाएए और last में आपके 5 फंदे होने चाहिए ये design सीधी side से शुरू होता है और 10 लाईयों में complete हो जाता है तो चलिए देखते हैं कि ये design कैसे बनाया गया है तो ये देखिए friends इस design को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 37 फंदे 16 दोनी 32 और उसमें 5 फंदे extra फंदे इसमें मैंने normal ही डाले हुए हैं तो इस design के लिए आप इस तरह से normal और हलके से loose हाथ से फंदे डाल लीजिए फंदे डालने के बाद एक सलाई सीधी साइड से और एक सलाई उल्टी साइड से आप इसमें पहले उल्टी उल्टी बना लीजिए जिससे इसमें इसकी ये जो किनारी है ये मजबूत बन जाएगी अब हम यहां से design की पहली सलाई बनाएंगे तो ध्यान दीजेगा कि design की पहली सलाई कैसे बनेगी पहला फंदा इसका S-T-C है इसे उतारिये या उल्टा बनाएए ये आपकी अपनी मर्जी है उसके बाद देखिए धागे को पीछे करेंगे एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और साथ फंदे सीधे बनाएंगे देखिए जब हम धागा अपनी तरफ करके फंदा बुनते हैं तो जाली से फंदा बढ़ जाता है तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और ये साथ अब देखिए एक, दो, और ये तीन, इन तीन फंदों को इस तरह से हलका सा लूज करेंगे और बैक साइड से स्लाइड डालेंगे और तीन फंदे का इस तरह से एक फंदा बना देंगे फिर देखिए हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे एक दो और ये तीन धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे और फिर एक फंदा ये सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा ओल्टा फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा तो ये देखिए एक जाली से फंदा हमने यहाँ पर बढ़ाया है और एक फंदा यहाँ पर बढ़ाया यहाँ पर हमने तीन का एक किया था तो दो फंदे कम हुए थे जो हमने दो फंदे जाली से बढ़ा दिये है तो ये स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़ कर यहाँ से यह देखिए एक दो तीन च्यार पांच छे और ये साथ अब एक दो और ये तीन इन तीन फंदों को हलका सा लूज करेंगे बैक साइड से स्लाइड डालेंगे और तीन फंदे का एक फंदाय से बना देंगे फिर से तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे एक दो और ये तीन धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया धागा अपनी तरफ एक उल्टा और धागा पीछे एक फंदा सीधा तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने ये 16 फंदे का डिजाइन बनाया फिर से इसी डिजाइन को बार बार रिपेट करते जाना है और लास्ट में आपका एक फंदा बचेगा इसे आप ऐसे उल्टा ही बुन दीजिए तो डिजाइन की पहली सलाई complete हो गई है इस डिजाइन में उल्टी साइड की सारी सलाईयां उल्टी ही बनती है जितना ये डिजाइन देखने में सुन्दर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है न्यू बिगनेर्स भी इसे आसानी से बना सकती है तो उल्टी साइड से दूसरी सलाई को उल्टा बोन्ते हुए कम्पलेट कीजिए तो ये देखिए, दो सलाईा डिजयन की कम्पलेट हो गई, तीसरी सलाई है और सीधी साइड तीसरी सलाई को अब आपध्यान से देखिएगा पहला फंदा इसका S-T-C है इसे उतारिये या उल्टा बनाएए धागे को पीछे करेंगे एक फंदा ये सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा फिर से धागा पीछे और एक फंदा ये सीधा तो ये इस तरह से 4 फंदे छोड़के अब यहां से हमारा ये डिजैन शुरू हो जाएगा तो ये देखिए इस धागे को हम अपनी तरफ लेकर आएंगे और यहां पर हम 6 फंदे सीधे बनाएंगे देखिए 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6 अब देखिए इस वाले फंदे पर हमने 3 काई किया था तो 2 फंदे इधर से ये वाले और एक ये इन 3 फंदे को हलका सा लूज कर लिजिए और फिर back side से slide डालिए और 3 का एक फंदा बनाएं तो यहाँ पर देखिए जब हमने तीन का एक किया तो दो फंदे कम हो गए एक हमने जाली से यहाँ बढ़ा दिया एक हम यहाँ पर बढ़ाएंगे तो यह तीन का एक करने के बाद अब चार फंदे सीधे एक, दो, तीन, और यह चार फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे ये एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे एक फंदा ये सीधा तो यह देखे स्टार्टिंग के 4 फंदे छोड़ कर यहां से यहां तक हमने यह 16 फंदे का डिजाइन बनाया है इसी को हम बार बार रिपेट करेंगे तो फिर से डिजाइन को रिपेट कर रहे हैं ध्यान से देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे और 6 फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच और ये छे, एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों में इस तरह से बैक साइड से स्लाइड डालेंगे और तीन का एक फंदा ऐसे बना देंगे फिर चार फंदे सीधे एक, दो, और ये तीन, और ये जाली वाला चार तो ये चार सीधे बुनने के पाद धागा अपनी तरफ कीजिए एक फंदा सीधा बनाया तो यहां देखे जाले आ गई फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा और एक सीधा तो यह देखेगा यहां से यहां तक हमने यह 16 फंदे का डिजैन बनाया अब इसी को आप बार बार रिपेट कीजिए और लास्ट के फंदे को उल्टा बनाएंगे तीन सलाईया डिजैन की कम्पलेट हो गई चोथी सलाई है और उल्टी साइड है इसको आप इस तरह से उल्टा बुनते हुए कम्पलेट कर दीजिए तो ये देखे चार सलाईयां कम्पलेट हो गई और आज ये इसकी पांचमी सलाई और सीधी साइड पर पांचमी सलाई को आप ध्यान से देखिए पहले फंदे को उतारिये या उल्टा बनाएए धागा पीछे करेंगे एक सीधा धागा अपनी तरफ एक उल्टा फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा तो ये चार फंदे इस तरह से बुनने के बाद अब हम यहां से डिजाइन को शुरू करेंगे धागा अपनी तरफ कीजिए और अब पांच फंदे सीधी बनाईए देखिए एक दो तीन चार और ये पांच आब देखिए इस फंदे पर तीन का एक किया था और दो इसके आगे वाले इन तीनों फंदे में बैक साइड से स्लाइड डालेंगे और तीन का एक फंदा यहां पर बना देगे फिर देखिए एक दो तीन चार और ये जाली बाला पांच फंदे सीधे धागे को अपनी तरफ करेंगे एक फंदा सीधा बनाया तो यहां जाली से फंदा बढ़ गया जो बीच में तीन का एक करने से कम होते हैं वो जाली से बढ़ रहे हैं धागा अपनी तरफ एक उल्टा फिर धागा पीछे और एक सीधा स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़ कर यहां से यहां तक 16 फंदे का डिजाइन बनाया इसी को फिर से रिपेट करेंगे धागा अपनी तरफ और पांच फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार और यह पांच अब देखे यह तीन का एक किया था दो इधर के इन तीनों फंदे में बैक साइड से स्लाइड डालेंगे और तीन का एक फंदाया से बना देंगे फिर एक, दो, तीन, चार और यह पांच फंदे सीधे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा तो देखें एक जाली हमारी यहां पर आई और एक जाली हमारी यहां पर आई तो फंदे यहां जो बीच में कम हुए वो बराबर हो गए लास्ट के फंदे को उल्टा बुन देंगे पांच सलाईया डिजैन की कम्प्लीट हो गई छटी सलाई उल्टी साइड से इसे उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट कर दीजिए तो ये देखिए छे सलाईया डिजैन की कम्प्लीट हो गई अब आज ये इसकी सातमे सलाई और सीधी साइड पर पहले फंदे को उतारिये या उल्टा बनाईए धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे और एक फंदा ये सीधा अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहां से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा तो चार फंदे सीधे देखे धागा अपनी तरफ है एक दो तीन और ये चार अब देखे इस फंदे पर तीन का एक किया दो इसके आगे वाले इन तीनों फंदे में बैक साइड से स्लाइड डालेंगे और तीन का एक फंदाय से बना देगे धागा पीछे ही रहे एक दो तीन चार पांच और ये छे फंदे सीधे धागा अपनी तरफ और एक फंदे को इस तरह से हम सीधा बनाएंगे तो यहां जाली आ गई अब धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे और एक फंदा सीधा ये चार फंदे छोड़ कर ये जो डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपिट कीजिए तो धागा अपनी तरफ और चार फंदे सीधे एक, दो, तीन, और ये चार अब देखें दो फंदे ये और इस पर तीन का एक किया तो तीनों फंदे में बैक साइट से सलाइड डालेंगे और तीन का एक कर देंगे धागा पीछे ही रहे एक, दो, तीन, चार, पॉच, और ये चोफंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा सीधा बनाया तो यहां जाली आ गई फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे और एक फंदा सीधा इसी डिजैन को बार-बार रिपेट कीजिए और लास्ट के फंदे को उल्टा बुन देगे साथ सलाईयां डिजैन की कम्पलीट हो गई आठमी सलाई है और उल्टी साइड है इसे धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुन कर कम्पलीट कर दीजिए तो यह देखिए आठ सलाईयां डिजैन की कम्पलीट हो गई नौमी सलाई है और सीधी साइड है नौमी सलाई को आप देखिए पहले फंदे को उतारिये या उल्टा बनाईये धागे को पीछे करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा ये उल्टा फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा ये स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़ कर यहां से डिजैन श इस फंदे पर हमने तीन का एक किया और ये वाले दो फंदे इन तीनों फंदे में बैक साइड से स्लाइड डालेंगे टाइट हो तो हलका सा लूज कीजिए और बैक साइड से तीन का एक फंदा बना दीजिए अब धागा पीछे ही रहे देखिए एक दो तीन चार पांच छे और ये 7 फंदे सीधी बनाने के बाद धागा अपनी तरफ लेये. एक सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे और एक फंदा सीधा. ये स्टार्टिंग के 4 फंदे छोड़ कर यहां से यहां तक हमने जो डिजैन बनाया. इसी को बार-बार repeat कीजिए देखे धागा अपनी तरफ करेंगे तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन और अब ये वाले दो और इस फंदे पर जो हमने तीन का एक किया था इन तीनों में बैक साइड से स्लाइड डालेंगे और तीन फंदे का एक फंदा ऐसे हम बना देंगे फंदे टाइट हों तो हलके से लूज कर लीजिए फिर धागा पीछे ही रहे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और ये साथ फंदे सीधे बनाएंगे अब धागे को अपनी तरफ करेंगे एक सीधा, धागा अपनी तरफ एक उल्टा फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा और लास्ट का फंदा ऐस्टीच है इसे उल्टा बुन लेंगे तो ये नो सलाइयां यहाँ पर डिजैन की कम्प्लीट हो गई दसमी सलाइ उल्टी साइड से है इसे आप उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट कर दीजिए तो ये देखिए दस सलाइयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई है दस सलाइयों में ये डिजैन ओवर हो जाता है अब इन्ही दस-दस सलाइयों को बार-बार रिपीट कर दी जाना है तो चलिए मैं आपको इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि डिजैन को आगे रिपीट करने में आपको कोई प्रोब्लम ना है सलाइय बिल्कुल सेम बनेगी जैसे हमने यहां से स्टार्ट की है लेकिन फिर भी आप एक बार ध्यान से देख लिजे कि नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग कैसे होगे पहले फंदे को उतारिये या उल्टा बनाईए धागे को पीछे करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा ये स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़ कर यहां से हम डिजाइन को बनाना शुरू करेंगे तो धागा अपनी तरफ और साथ फंदे सीधे देखिए एक दो तीन च्यार पांच छे और ये साथ साथ फंदे सीधे बुनने के बाद एक दो और ये तीन इन तीन फंदे को हलका सा लूज कीजिए और बैक साइड से सलाई डाल कर तीन का एक फंदा बना दीजिए फिर तीन फंदे सीधे एक दो और ये तीन धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक उल्टा फिर से धागे को पीछे की तरफ करेंगे और एक फंदा सीधा स्टार्टिंग के 4 फंदे छोड़ कर यहां से यहां तक हमने 16 फंदे का डिजाइन बनाया है अब इसी को आप बार बार रिपेट कीजिए तो देखे धागा अपनी तरफ 7 फंदे सीधे 1, 2, 3, 4, 5, 6, और ये 7 1, 2, ये 3 इन 3 फंदे को हलका सा लूज कीजिए बैक साइड से स्लाइड आलिए और 3 का एक फंदाय से बनातीजिए फिर 3 फंदे सीधे 1, 2, और ये 3 धागे को अपनी तरफ लेकर आईए 1 सीधा, धागा अपनी तरफ 1 कुल्टा, धागा पीछे, 1 फंदा सीधा यही 16-16 फंदे का डिजाइन बार-बार रिपेट करना होता है और लास्ट का फंदा एस्टीज है इसे उल्टा बनाएंगे उल्टी साइड की सारी सलाइयां इस डिजाइन में उल्टी ही बनती है तो फ्रेंट से जब आप बार-बार इनहीं 10-10 सलाइयों को रिपेट करेंगे तो इस तरह से आपका बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनता चला जाएगा अगर आपको यह डिजाइन पसंद आया हो मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने सभी प्रेंट्स ग्रूesi से शेयर कीजिए चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को आल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोς के आपको सबसे पहले मिल सके हैं और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सके हैं तेंक यू